मुझा इंशालोम एवरिवान जिंदगी गले लगाले में मैं अनीतु पी चौधरी एक पर फिर आपके साथ हूँ दोस्तों जब हम अपने जीवन में अमबिशन को लेकर चलते हैं गोल को लेकर चलते हैं तो बहुत सारे आपस और डाउन्स के बाद कई बार इंसान इतना हताश हो जाता है कि उसको लगता है कि उसे गिवप कर देना चाहिए पर मैं आज आपको इंकरेज करना चाहती हूँ डू नाट गिव आप मैं आपको एक एक एक्जाम्पल दिना चाहूंगी एक छोटी सी स्टोरी है जिसमें एक ऐसा स्कल्प्टर होता है जो एक बड़ी रॉक को तोड़ने की कोशिश करता है और उसमें से कुछ आकार पनाकर कुछ मूरत बनाना चाहता है और वो बड़ी कोशिश करने के बाद में 20, 30, 40, 50 बार भी उसको हिट करने के बाद में तोड़ नहीं पाता वो थोड़ी और मेहनत करता है तो 80-85 पर भी कर पाता है और उसके बाद जब वो 90 पर उसको हिट करता है तब भी वो रॉक टूटता नहीं अब वो बड़ा परेशान हो जाता है उसे लगता है चल थोड़ी और मेहनत करके वो 95-96 ताइम भी उसके हिट करता और कुछ नहीं होता अब by the time वो 99 तक पहुंचता है उसके बाद वो अपने हथोड़े को साइट पर रख देता और वो सोचता है कि नहीं, there is no point so he tends to give it up लेकिन होता क्या है उसके अंदर से आवाज आती है और वो फिर हथोड़े को उठाता है और जोर से वो उस रॉक को मारता है अगर आज आप 99 स्टेप्स चल चुके है आपने अटेंप्स कर ली है और एक अटेंप्ट के वजह से आपको ऐसा लग रहा है कि कुछ नहीं हुआ है इस नहीं हुआ है, it is not going to be successful and you are about to give up I am telling you, be encouraged, do not give up Thomas Elva Addison ने भी 1000 ताइम्स उसने अटेंप्ट किया और 1000 ताइम्स अंसक्सेस्फुल अटेंप्स के बाद उसने बल्ब का इन्वेंशन किया तो उसने ये नहीं कहा कि मैं हजार बार अंसक्सेस्फुल रहा उसने कहा मैंने हजार बार अटेंप्ट किया तो आप भी अटेंप्ट करें परमेश्वर का बचन कहता है कि जो लोग प्रभू की बार जोते हैं जो लोग परमेश्वर पर निगाहें लगाते हैं तो वो प्रभू से नया बल हासल करते हैं आज मैं आपको कहना चाहूंगी कि अगर आप भी अपने गोल की ओर बढ़ना चाहते हैं आप भी अपने लक्षे को ग्राब करना चाहते हैं तो आप भी परमेश्वर के हाथ को पकड़े क्योंकि पवित्र शास्त्र बाइबल में ऐसा लिखा है कि हम परमेश्वर से नया बल पाते हैं और नया बल पाकर obviously हम और तेजी से आगे बढ़ पाते हैं और थकते नहीं प्रभु का वचन बताता है So be blessed, be encouraged और परमेश्वर से नया बल पाकर आप अपने गोल को अचीव करें In Jesus name, Amen